तंत्र इच्छा के नाम पर कोई भी विगती अपने वर्दान का उप्योग करे या तो उप्योग ये तो उसी बेने भगरता है जगती प्राप्थ होने से को शर्ट इशाली बन जाए ये सकते नहीं शर्टी का सम्मान अब रहन करने की शम्ता होनी चाहिए और ये शम्ता किसी वर्दान से प्राप्त नहीं होती ये तो हमारे भी दरीर इकसत होती है हमारे विचार्म से जन्सकार से तो प्रभू जो आपके तपस्यागर आपको प्रसंद कर लेता है उसके विचार वाकर्म शुन्ती है होंगे ना अधिकांच वे पेश्वर के प्रति के वो लिचीले समर पे तरहते हैं ताकि वे अपनी सांच सारे के इच्छाओं की पूर्टी कर सकें उनके विचारों की शुद्धता उनकी तपस्यागर बहुतिक वाक का मात्यों बनके रह जाती है उसके पड़ी डाद का नहीं एंभा से करसे तैसे व्यक्ति अपने से पर देखी नहीं बाते उन्हें जो चाहिए वो इसलिए नहीं कि उससे वो संसार का उठार करना चाहते हैं अब तो इसलिए कि उससे वो कीवल अपना अपने परिजनों का उठार कर सकें और शक्ति पालेने के पर चाहत उनका अस्ति स्वरों प्रध्यक्षोता उनके रध्यत्यों के तो शुबार कर सामने आते हैं ऐसे व्यक्ति इस प्रम को पोशुद करने लगते हैं वही धर्म वही नियम और उनकी यही सोच उनने दाइत अभीहिन बना देती हैं और उनके शक्तियों को अध्याचार वसोशन कमाथ्यम बना लेते हैं जब जब वर्दान को आई तो अन्याय कमाथ्यम बनाया जाएगा मैं या नारायन किसी भी रोप में अफ्तरत होगे महादेव पहादेव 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 मुसकान तब श्यक्री कि ठाहाँ खखजई पादे एंड कर दो रज़ एंड कर दो भादे एंड कर दो दो जोता है अज़एब है